Good morning class LKG. Subject है बच्चों आपका English प्री प्राइमर। और यहाँ पे देखिए हम अभी तक पढ़ चुके हैं इसमें रिवीजन ऑफ अल्फ़ाबेट्स। हमने अल्फ़ाबेट्स पढ़े और अब हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे vowels and consonant. Page number आपका ट्वेल्व है, इसको ओपन कर लीजिए बच्चों। पेज नंबर ट्वेल्व है वोवल्स एंड कॉन्सोनेंट। तो यहाँ पे हमने चैप्टर नंबर टू ओपन कर लिया है, पेज नंबर ट्वेल्व सभी ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए the vowels, there are five vowels in the English alphabets. आपको क्या बताया था मैंने, जो English अल्फ़ाबेट्स होते हैं उसमें फाइव क्या होते हैं, हमारी वोवल्स होती हैं। तो कौन सी वोवल्स होती हैं आपको लर्न हो गया होगा, A E I O U. Okay, A E I O U. Okay, तो यहाँ पे मैंने आपको एक कहानी भी बताई, एक स्टोरी सुनाई थी इनकी। A for ant, ant and elephant दोनों क्या थे, फ्रेंड थे, और दोनों क्या करते हैं, जाते हैं आइसक्रीम खाने। I for ice cream, O for orange, orange flavour की। एंड कहाँ पे जाते खाने, अंडर द अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के नीचे। ओके, अब देखो यहाँ पे द कॉन्सोनेंट्स, और आपको मैंने ए टू जेड लिखने के लिए भी दिया था। ओके, तो यहाँ पे देखिए the consonant, there are twenty one consonant. तो यहाँ पे देखिए जितने इसमें ये हमने हटा दिए हैं जो ए टू जेड से फाइव, अब कितने बचे हमारे पास, ट्वेंटी वन। तो ये क्या हो गए, कॉन्सोनेंट हो गए। तो यहाँ पे देखिए पढ़ेंगे हम, B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. ये क्या हो गए, कॉन्सोनेंट हो गए ट्वेंटी वन। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है आज, circle the vowels in the alphabets given below. यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स दिए गए हैं, आपने क्या करने हैं बच्चों, जो वॉवल्स हैं उन पे आपको सर्कल करना है। अब चलो हम ढूंढते हैं इसमें वॉवल्स। ये क्या है, जेड सी, ये कॉन्सोनेंट हो गया, बी ए, ए हमारा क्या आ गया, वॉवल्स आ गया। आप भी अपनी पेंसिल उठाइए और फटाफट अपनी बुक पे सर्कल करो। ए, ए साउंड आ गया ना आपका, ए वॉवल्स। ओके, फिर है डी ई, ई आपका आ गया, फिर एम एन पी क्यू, फिर आया आपका आई वोवल, फिर है F J L U, U क्या है? वोवल, जी एच ओ, फिर है K Q S T V R X Y and Z. तो इसमें आप देख रहे हैं कितने हो गए, कितने ढूंढे हमने? फाइव वॉवल्स है हमारे पास, तो हमने फाइव ढूंढ लिए। One two three four five. तो इसी तरीके से आपने क्या करना है, बुक में ऐसे ही सर्कल करना है, ठीक है ना। जैसे मैंने यहाँ पे बताया आपको, तो कहाँ कहाँ पे हमारे आए हैं, ए, फिर है ई, आई, यू, ओ, है ना। कितने हो गए? One two three four five. तो आपने बुक में ऐसे ही सर्कल करना है। फिर आपने क्या करना है, जो यहाँ पे लिखा है ना जेड से और डब्ल्यू तक, यहाँ पे इतना आपने अपनी कॉपी पे इसको लिखना है, ठीक है ना। और लिखने के बाद आपने भी अपनी कॉपी पे क्या करना है, इसी तरीके से सर्कल, जहाँ पे आपको वॉवल्स दिखेंगे, ठीक है ना, वहाँ पे क्या करना है, आपको सर्कल करना है, ठीक है ना। जैसे मैंने यहाँ पे आपको बताया है कि ए वॉवल्स है, फिर ई है, यू है, फिर आई ओ है, ठीक है ना। ये क्या है, वॉवल्स हैं। तो इन पे आपको क्या करना है, सर्कल करना है। तो इतना आज आपको करना है। यहाँ से आपने इनको पढ़ना है बच्चों, ठीक है ना। ये सारे आपको पढ़ने हैं। उसके बाद आपको इसको जो है अपनी कॉपी पे आज आपको करना है।